दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है oppo a12 mobile और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल से call forwarding kaise hata सकते हैं या फिर deactivate कर सकते हैं। तो अगर आपकी कॉल कहीं और किसी और नंबर पे फॉरवर्ड हो रही है तो इसको हटाने के लिए आपको क्या करना है, चले जाना है डायल पैड पे और यहाँ पे आपको टू डॉट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप इस पर क्लिक करके सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको कैरियर कॉल सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे यहाँ पे। और इसके बाद यहाँ पे आपको call forwarding का ऑप्शन देखने को मिलता है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और वेट कर लेंगे थोड़ी देर। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे चार ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे when busy पे मैंने ये नंबर आप अपना लगा रखा है। तो जो सबसे नंबर नीचे वाला नंबर होता है इसे आपको नहीं छेड़ना, ये आपके सर्विस प्रोवाइडर का नंबर होता है जिससे आपको मैसेज रिसीव होता है अनरीचेबल का। तो ये नहीं छेड़ना आपको, बाकी आप अपने नंबर पे ऐसे करके क्लिक कर लेंगे। और यहाँ पे आप अपडेट भी कर सकते हैं, दूसरा नंबर भी लगा सकते हैं, लगाना है तो कॉन्टैक्ट में से भी जाके लगा सकते हैं। जब ये ग्रे वाले पे क्लिक करेंगे तो कॉन्टैक्ट आ जाएगा, यहाँ से भी आप ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मुझे हटाना है तो मैं इस पर ऐसे करके क्लिक कर लूँ क्लिक कर लूँगी, टर्न ऑफ पे क्लिक कर दूँगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका नंबर यहाँ से सक्सेसफुली रिमूव हो चुका है। अब जितनी भी कॉल्स होंगी वो आपके नंबर पे आएंगे डायरेक्टली। तो इस टाइप से आप यहाँ पे call forwarding को हटा सकते हैं अपने मोबाइल से। तो I hope का इसी वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।